हेलो एंड वेलकम, बहुत बहुत स्वागत है सभी दर्शकों का आपके अपने चैनल Medi FAQ में। आज का टॉपिक काफ़ी स्पेशल होने वाला है। आज हम एक नहीं बल्कि दो दो टैबलेट का रिव्यू करेंगे, आपको उसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को याद से सब्सक्राइब करें और साथ ही में बना बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। चलिए बात करते हैं मैनफोर्स 100 mg और मैनफोर्स 50 mg की। आज हम इन दोनों टैबलेट्स का डिटेल रिव्यू करेंगे, जानेंगे कब और कैसे कौन सी टैबलेट आपको लेनी है, क्या है इनका प्राइस, क्या इनके side-effects हैं और भी इस टैबलेट से जुड़ी छोटी मोटी बातें, यानी एक पूरा डिटेल्ड रिव्यू। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं मैनफोर्स 100 mg की। तो अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये है दो सौ बत्तीस रुपये, यानी चार टैबलेट के आपको दो सौ बत्तीस रुपये देने हैं। लेकिन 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 अगर आप किसी भी परिचित अपने Medical स्टोर से इसे ख़रीदते हैं तो यह आपको 20 से 25 रुपये पर गोली के हिसाब से मिलेगी। वैसे आप नॉर्मली ख़रीदने जाएंगे तो ये आपको 232 की पड़ेगी, जो कि इसका एमआरपी है। लेकिन अगर आपका कोई जानकार Medical स्टोर वाला है या आपका कोई फ्रेंड है जो Medical स्टोर पर है, काम करता है, तो आपको ये 20 से 25 रुपये पड़ेगी। ये मैनकाइंड कंपनी का प्रोडक्ट है। दोस्तों मैनकाइंड फार्मेसी आज बहुत बड़ा ब्रांड बन गया है। सिर्फ टैबलेट्स ही नहीं, इसकी काफ़ी सारी चीज़ें मार्केट में अवेलेबल हैं। हम बात कर रहे हैं 100 mg की, तो इसमें सिल्डेनाफिल सिट्रेट डाला गया है। यानी इसके फॉर्मूले की बात करें तो इसका नाम है सिल्डेनाफिल सिट्रेट। अगर बात करें इसके फ़ायदे की तो ये पुरुषों के लिए बेहद कारगर दवा है। जी हाँ, कई बार आपने देखा होगा कि पुरुषों में उनके लिंग में तनाव की प्रॉब्लम होती है, तो ये उसे दूर करती है। यानी अगर आपके पेनिस में इरेक्शन की दिक्कत है तो ये उसे सही कर देती है। ये सिर्फ आदमियों के लिए है। अब जानते हैं ये काम कैसे करती है। दोस्तों सिल्डेनाफिल हमारे शरीर के ब्लड फ्लो को बढ़ा देता है। स्पेशली देखा जाए तो ये काम करता है आपके बॉडी के लोअर पार्ट पे, अपर पार्ट में नहीं, यानी आपके एब्डोमेन के नीचे का जितना एरिया है ये उस पे काम करता है। या आपके पेनिस में ब्लड फ्लो को बढ़ाकर इरेक्शन यानी कि तनाव को जल्दी कर देता है। साथ ही जिन्हें डिजीनेस रहती है वो भी इसे ले सकते हैं। लेकिन लेकिन मैं फिर से कहूँगी कि कोई भी दवाई लेनी है तो आपको डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ेगी। ये बेसिकली आपके पेनिस में तनाव को बढ़ा देता है ताकि आप अपनी सेक्स लाइफ को अच्छे से एंजॉय कर सकें। यह आपके इरेक्शन का टाइम भी बढ़ा देता है। अब बात करते हैं इसके सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट की, यानी कि side-effects की।
कोई भी दवाई आप लें, उसके कुछ ना कुछ छोटे मोटे बड़े साइड इफ़ेक्ट तो होती ही हैं और आपको उन साइड इफ़ेक्ट्स पे ध्यान भी देना चाहिए। दोस्तों, इसे खाने से कुछ लोगों को डायरिया या फिर सिर दर्द, ब्लड प्रेशर की काफ़ी प्रॉब्लम रहती है। इसके साथ कई लोगों को अब चक्कर भी आते हैं, उनके स्किन पे रेड कलर के रैशेज़ हो जाते हैं, जो कि ये साइड इफ़ेक्ट काफ़ी कॉमन है। अब जहाँ तक प्रिकॉशन की बात करें, यानी इसे लेने से पहले आपको किस खास बात का ध्यान रखना है, तो दोस्तों आपको इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसर्न ज़रूर करना है, यानी उनसे सलाह ज़रूर लेनी है। और 18 साल से कम उम्र के लड़के इसे कतई ना खाएं, ये उनके लिए बिल्कुल नहीं बनी है। इसके अलावा जिनका बीपी हाई रहता है वो भी इसे ना खाएं। दोस्तों ये बात हुई है मैनफोर्स 100 mg की। जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया है, आज हम दो टैबलेट्स का डिटेल रिव्यू करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी दूसरी टैबलेट पे। ये है मैनफोर्स 50 mg। Salt की अगर बात करें या इसके फॉर्मूले की बात करें तो दोनों में सेम सॉल्ट यूज़ किया गया है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि जब दोनों में सॉल्ट सेम है, कंपनी सेम है, प्रोडक्ट भी सेम है, तो फिर 100 mg और 50 mg में फ़र्क क्या है? चलिए हम आपको वो फ़र्क बता रहे हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Medi FAQ को जल्दी से सब्सक्राइब करें। चलिए अब बात करते हैं इसमें फ़र्क क्या है। दोस्तों अगर आप इसे पहली बार ले रहे हैं, यानी कोई भी पुरुष इसको अगर पहली बार खा रहा है तो वो 50 mg ही ले, एकदम से आप 100 mg की तरफ ना जाएं। इसके अलावा जिनका बॉडी वेट कम होता है तो वो भी 50 mg से ही शुरुआत करें। शुरुआत जो आपको करनी है वो आप 50 mg के साथ ही करें और इसे लेने से पहले आप अपनी बॉडी का एक जर्नल चेकअप ज़रूर करा लें। आप जानते हैं चाहे 100 mg हो या फिर 50 mg, ये दोनों लेनी कैसे है? तो दोस्तों आपको इसे लेना है इंटरकोर्स से लगभग एक घंटा पहले। ध्यान रखें, अगर आपको इसे लेते हुए सिरदर्द फील होता है तो आप इसे दूध के साथ लें। कोई भी एलोपैथिक दवाई जो होती है वो पानी से ही ली जाती है। कुछ स्पेशल दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिन्हें डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं कि आप उसे दूध से ही खाएं, लेकिन ये आपको पानी से लेनी है। अगर आपको सिरदर्द फील हो रहा है इसे लेते वक्त, तब आप इसे दूध से लें। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मैनफोर्स 100 और 50 mg का ये डिटेल रिव्यू अच्छा लगा होगा और साथ ही काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, अपने काम का लगा होगा। और अगर ऐसा है तो आप इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाते रहें और आपकी क्वेरीज़ को दूर करते रहें, हमारे सॉल्यूशंस आपके काम आएँ। वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से एक छोटा सा ब्रीफ दे देती हूँ कि 100 mg और 50 mg दोनों ही मैनकाइंड ब्रांड की हैं, दोनों का फॉर्मूला भी सेम है, यानी सेम सॉल्ट है।
दोनों को सिर्फ पुरुष ही ले सकते हैं। फ़र्क बस इतना है कि शुरुआत आपको 50 mg से करनी है, 100 mg की तरफ आपको बाद में जाना है। 100 mg में आपको चार टैबलेट्स मिलती हैं और 50 mg में आपको नौ टैबलेट्स मिलती हैं। और इसे आपको इंटरकोर्स से एक घंटा पहले लेना है, पानी से लेना है। अब मुझे उम्मीद है कि आपके सारे पॉइंट्स फिर से क्लियर हो गए होंगे। Medi FAQ को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहे। धन्यवाद।